हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ इस मठरी की recipe शेयर करने जा रही हूँ, जो कि हमने कच्चे आलू से बनाया है। तो आइए recipe स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने दो कच्चे आलू लिए हैं, इसके छिलके उतार के इसे साफ़ कर लिया है। अब इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट के और इसे मिक्सर जार के अंदर डाल देंगे। इससे मठरी के अंदर एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। साथ ही इसमें हम इसे स्पाइसी बनाएँगे तो इस वजह से इसमें हरी मिर्च हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। मैं ज़्यादा हरी मिर्च का यूज़ कर रही हूँ। साथ ही इसमें लहसुन ऐड करेंगे और इसे पीस कर इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। मैंने इसे पीस लिया है। इस तरीके से पेस्ट तैयार कर लेना है। अब एक बोल लेंगे। इसमें डेढ़ कप मैदा ऐड करेंगे। साथ ही इसमें सफ़ेद तिल ऐड कर देंगे। थोड़े से साबुत जीरा ऐड करेंगे। अजवाइन ऐड करेंगे। अजवाइन को इस तरीके से हाथों पर घिस लेंगे, फिर इसके अंदर डाल देंगे। साथ ही इसमें थोड़ी सी कलौजी ऐड करेंगे, इसे मंगरेला भी बोलते हैं। एक पिंच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे, जिसे मीठा सोडा भी कहते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। अब इसमें दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमें अच्छे से मोयन लगा लेना है। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। इस तरीके से बांध कर देख लेंगे। अगर बनता है मतलब मोयन अच्छे से लग गया है। अब इसमें बीच में थोड़ा सा पहले ऐसे स्पेस बना लेंगे, थोड़ी सी जगह बना के, और जो पेस्ट तैयार किया था उसे इसमें डाल देंगे। सारे ही पेस्ट का यूज़ कर लेंगे। अब इसका डो तैयार कर लेंगे। पहले इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से जैसे आटे का डो लगाते हैं, इसी तरीके से मसल मसल के इसका डो लगाना है। उसके बाद अगर पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा सा पानी इस तरीके से इसमें डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालेंगे। अगर एक बार पानी डाल देंगे तो फिर ये गीला हो सकता है। अब इस तरीके से इसका टाइट डो लगा लेना है। इसका डो हमें थोड़ा सा टाइट ही रखना है, ज़्यादा सॉफ्ट डो नहीं रखेंगे। डो तैयार हो गया है। अब इसे कवर कर देंगे जिससे कि ये सूखे ना। इसे पाँच मिनट के लिए कवर करके रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। अब एक बोल लेंगे। इसमें एक छोटे चम्मच देसी घी ऐड कर देंगे।
साथ ही इसमें आधा चम्मच मैदा डालेंगे और दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमें इसका एक पेस्ट तैयार करना है। दोनों चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो गई हैं और ये पेस्ट तैयार हो गया है। अब जो डो तैयार किया था, उसमें से छोटी छोटी सी लोइयाँ निकाल लेंगे। पहले इस तरीके से इसे हाथों पे मसल लेंगे। ऐसे बिल्कुल छोटी छोटी लोई तैयार कर लेंगे। ऐसे ही सारी लोइयाँ तैयार कर लेंगे पहले। मैंने सारी लोइयाँ तैयार कर ली हैं। अब इसमें से एक एक करके लोई निकालेंगे और इसे चकले या स्लैब के ऊपर रखेंगे और इसे इस तरीके से बेलेंगे। अभी ये चिपक रहा है क्योंकि मैं ऑयल लगाना भूल गई थी। इस तरीके से बेलन के ऊपर पहले ऑयल लगा लेंगे, फिर इसे बेलेंगे। अब ये नहीं चिपकेगा। आप पहले ही बेलन के ऊपर ऑयल लगा लें। अब इसी तरीके से छोटी छोटी सी पूड़ियाँ तैयार कर लेंगे। और जो हमने घी और मैदे से पेस्ट तैयार किया था, उसे इस तरीके से पूड़ियों के ऊपर लगाएँगे। फिर इसे एक बारी ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर से लगाएँगे और फिर इसे दूसरे साइड से भी फोल्ड करके इसे जैसे समोसा होता है ना, उसकी शेप दे लेंगे। इसे इस तरीके से हाथों से प्रेस कर लेंगे। अब ये फ्राई करने के लिए तैयार है। इसी तरीके से सारी मठरी तैयार कर लेंगे। मैंने ऑयल गरम होने के लिए रख दिया है। अब मीडियम टू लो फ्लेम कर फ्लेम पे ऑयल को गरम करके और एक एक करके जो हमने मठरी तैयार करी है, उसे एक एक करके इसके अंदर डाल देंगे। और ये मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसे धीरे धीरे करके फ्राई करेंगे और इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे। थोड़ी देर के बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर रखेंगे और बिल्कुल लो पर ही हम इसे फ्राई करेंगे। हमें इसे लो पर ही फ्राई करना है।
अब गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर रख के और हम अपनी सारी मठरी तैयार कर लेंगे। इसे इस तरीके का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे, फिर इसे बाहर निकाल लेंगे। मैंने सारी मठरी तैयार कर ली है। मैं इसमें से एक तोड़ कर दिखाती हूँ, ये कितना कितना कुरकुरा बना हुआ है, कितने क्रिस्पी हैं ये। इसी तरीके से आप भी मठरी घर पर तैयार कर सकते हैं। Thank you for watching.